नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने इस यूटुब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है तो मैट्स कि सम इंपॉर्टन कुर्सन जो कि आपके आने वाले किसी भी कमपटेटिव एक्जाम्स के लिए वेरी वेरी उच फूलूंगे आईए देखते हैं आज का पहला प्रस्ण है एक निशित रासी पर दो वर्षों के लिए बारह प्रत्सत वार्षिक दर से वार्षिक रूप से संयोजित होने वाले साधार व्याज और चक्रविदी व्याज में अंतर 72 रुपए है दी गई मासन रासी का मान रुपए में क्या होगा आपको दिया गया है चार आपसन यह प्रस्णा आप बड़े आसाने से कर सकते हैं देख लिजे कैसे करेंगे आपको जब भी यह कहा जाए कि दो वर्षों का ठीक है किसी भी दर आर प्रत्सत वार्षिक पर कोई भी व्याज की दर हो पर चत्कविर्दी व्याज और साधार व्याज का अंतर ठीक है जब भी प्रस्ण में आपको इस तरह से दिया गया हो तो हमेशा आप याद रखेंगे कि दो वर्षों का आर प्रत्सत वार्षिक दर पर चत्कविर्दी व्याज और साधार व्याज के अंतर आपको पूरा हल करने की जरूत नहीं है आप डारेक्ट इसको लिख सकते हैं पी दर को लिख लिजिए यहाँ पर आर इसका होल स्क्वाइर कर दीजिए और नीचे आप तो 100 का स्क्ाइर कर दीजिए या इसी को आप लिख दीजिए इस तरह से पी आर इसको आर और यहाँ पर सो का हिस्वार करेंगे यह हो जाएगा दसवाजार जब यहाँ पर तीन वर्षों की बात करेगा यही फार्पॉला थोड़ा सदो ट्वार्ट हो जाता है आर की जगह ये घात 2 की जगह घात 3 हो जाता है तो इसकी भी चर्चा हम आगे करेंगे ठीक है नीचे भी 100 के भी घात 3 हो जाता है और थोड़ा से उपर और चेंज होता है तो इसकी चर्चा हम अगले प्रस्ट में करेंगे ठीक है आगे प्रस्ट मिलेगा तो उसमें चर्चा कर देंगे इ इसका स्क्वायर कर दीजिए क्योंकि आर का स्क्वायर है और इसकी अपान हो गया दस अजार और यह अंतर दिया गया है 72 रुपए तो इसको आप लिख लिजिए 72 ठीक है तो दो वर्सों का आर प्रसत वार्शिक पर चक्रविदी ब्याज और साधार ब्याज का अंतर के लिए यह फार्मला भी उच करेंगे हमेशा आपने दर का मान रख लिया मूलदन आपको निकालना हो सकता है कभी आपको मूलदन दिया गया हो आपको दर का मान निकालना हो ठीक है तो पी 12 का स्क्वायर करेंगे तो होता है 144 हम 12 का दो गुड़ा करके देखेंगे तो 144 आएगा यह वहत्तर गुड़े कर देंगे आप 10 अजार थीक है या पी बराबर हो जाएगा याँ देख लिजे ठीक है क्योंकि अच्छांतर करने पर प्लस का माइनस माइनस का प्लस गुड़ा का भाग और भाग का गुड़ा हो जाता है अब अगर आप यहां ध्यान से देखें तो 72 एकम 72 होता है और 72 दूनी 144 होता है आप गुड़ा करके देख लिजिए दो दूनी 4,24 हो जाएगा ठीक है फिर आप इस दो से इस दस हजार में भाग दीजिए हो जाएगा दो पच्छे 10 और यह तीन जिरो और बच जाएंगे आपके यह आपका मूल दन आ गया 5000 फिर अथे आपको जाएगा राइट आंसर अगर आपको यह ट्रीक पता रहेगी आप इस प्रस्न泉 को 5-10 स म collagen के अंदर कर सकते हैं और आपको यह तहली अजिए देखते हैं फिर अगला अगला प्रस्न आपका सीव संकर गोपेश और रीना का आउसत वजन 97 किलो ग्राम है यदि सीव संकर और गोपेश का आउसत वजन 93 किलो है और गोपेश और रीना का आउसत वजन 42 किलो है तो गोपेश का वजन कितना होगा आईए सलुसन देख लेते हैं इसका यहां पतकर ध्यान से अगर आप देखें अगर आपको यह समझना होगा सबसे पहले प्रस्नों को देख करके कि अगर आपको सीव संकर गोपेस और रीना इन तीनों का फुल वजन पता चल जाए ठीक है उसके पस्चात आप सीव संकर और गोपेस का वजन पता चल जाए और गोपेस और रीना का वजन पता चल जाए आप क्या करेंगे सीव संकर और गोपेस में के वजन में रीता और रीना और गोपेस का वजन एड़ कर देंगे ठीक है यहां देख लीजिए सिव संकर गोपेश दो बार आ जाएगा और रीना हो जाएगा ठीक है यह इन चारों का वजन अगर आपको पता चल जाए इसमें से अगर आप इन तिनों का वजन माइनस कर देंगे यानि सिव संकर का माइनस हो गया इस पूरे में सिव संकर गोप फिर गोपेज और रीना का वजन। है थेयाँ पर शिवसंकर, गोपेज और रीना ये भी माईनेस हो जाएंगे. गोपेज दूबार है तो गोपेज आपका एक बार बच जाएगा और वही आपका राइट आंसर हो जाएगा। आएे देखते हैं कैसे करेंगे इसको। ठीक है? इसका मतलब ही हुआ कि अगर आप इस 3 का इस invariable में multiply कर द aja अगर आप तो हो जाएगा आपका 327 और 3927 2829 दो सो इक्यान भी हो गया यह आपका हो जाएगा सिव संकर गोपेज और रिना का कॉ कू लबजन ठीक है? इनका आउसत निकालने के लिए क्या करेंगे आप? यह तीन हैं, तीन लोग हैं, तो तीन से इसमें आप भाग दे देंगे सुत्तान में आजायेगा, यही आपका सिवसंकर, गोपेश और रीना का आउसत वजन हो जायेगा तो आउसत वजन से कुल वजन इस तरह से निकाला जाता है इसी तरह से देख लिजी आप सीव संकर और गोपेस का आउसत वजन सीव संकर और गोपेस का आउसत वजन ये दो लोग हैं आप यहां दो से भाग करेंगे यहां तीन लोग थे आपने तीन से भाग किया था तीन तीरान बे किलोग्राम है तो सिव संकर और गोपेस का कुल वजन निकालने के लिए आप क्या करेंगे तीरान बे गुड़े दो कर देंगे यह आपका हो जाएगा दो तीन अच्छा और दो नमा अठार प्लस रीना इनका आउसत वजन यानि 2 से भाग करती जिए इन दोनों का वजन में जोड़ करके 2 से भाग करेंगे यह आसत वजन आ जाएगा और इसका मान दिया गया है 42 किलो ठीक तो गोपेस और रीना का कुल वजन हो जाएगा इह होगा आपका अब देख लिजिए समिकरड़ दो और संकरड़ तीर उनको आपको आड़ करना है इन दोनों को जोड़ना है कैसे जोड़ते हैं बाई तरफ वाले को बाई तरफ जोड़ देते हैं दाइने तरफ वाले को दाइने तरफ जोड़ देते हैं यह आपका हो जाएगा शिव संकर प्लस गूपेस प्लस गूपेस प्लस रीना ठीक है इसमें आपने इसको जोड दिया जोड दिजिए इसी तरह से 184 प्लस 164 कितना हो जाएगा इकाई का इकाई में जोड दीजी 148 हो गया एक हो गया आपका हासिल अब इसका दाई इसके दाई में जोड़ दीजी 8, 6, 14 और एक हासिल हो गया 15 ठीक है पुना आपका एक हासिल प्राप्त हो गया अब सैकड़ा सैकड़ा जोड़ दीजी आप 100 जुपलेस है 1 और 1 2 हो गया और 1 3 हो गया 350 हो गया इसको आप मालेजी समिक्रण 4 अगर आप समिक्रण 4 में से समिक्रण 1 को माइनस कर दे देख लिजी यहाँ पर करता हूँ मैं समिक्रण 4 को लिख लिजी पहले आप तो माइनस भी आप ऐसे ही करते हैं 2 तरफ वाले में से 2 तरफ को माइनस करते हैं यह वाला होगे समिक्रड एक और दाइने तरफ में से दाइने तरफ को माइनस करेंगे आप पहले मैं इसका समिक्रड चार का लिखेंगे आप बाए तरफ होला मान किसी उसंकर प्लस गोपेश प्लस जी प्लस आर ठीक है इसमें समाइनस करेंगे आप समिक्रड एक के लेप्ट प्लस जी प्लस आर तो जब आप माइनस चिन यह ब्रैकट को तोड़ें कि आप इन सभी का चिन बदल जाएगा आप सभी जानते हैं माइनस चिन लगाने से चिन परिवर्टित हो जाते हैं अभी इन तीनों का चिन प्लस है इसका चिन नहीं दिखाई दे रहा हो आपको उसका चिन्न हमेशा प्लस होता है, ठीक है? तो जो संक्या सबसे पहली होते हैं, उसके पहले हम प्लस चिन्न नहीं लगाते हैं, यहाँ पर आपका हो जाएगा, माइनस यस, माइनस जी, माइनस आर, इन तीनों का चिन्न परिवर्थित हो गया, अब राइट हैंड साइड देख चिन्न में बत लेज़ए पोसे पहले हैं, खीव जबतोग चिन्न है, यहाँ देख लिघी, और देख लिजए, हैसे 320 में वही पीश कर दिछे हो माइनस कर्दीचे याफ और डिरिटल भी मैनस कर सकते हैं, इसके सैकड़े में से शरी इसके एकढ़ी में से इसको इकाई को माइनस करेंगे सुनने में से एक नहीं घटेगा यहां से बार ले जाएंगे यहां हो जाएगा चार और यहां हो जाएगा दस जब एक आप यहां से बार लेंगे उधार लेंगे दस में से एक घटेगा तो नव बच जाएगा यहां पर और चार में से न गटेगा तो कुछ नहीं बचेगा यानि गोपेश का वजन आ गया वंसट किलो आप इस तरह से बड़े आसानी से घटा सकते हैं थोड़ा प्रेक्टिस कर लेंगे यह बहुत अच्छा होता है आपका समय इससे बचेगा तो इस तरह से अगर आप इस प्रस्न को अच्छी से सम आजन हो गया ़ीजा देख लेते हैं अग़ प्रस्न अगला प्रस्न है आपका यह दी कोसिक कि घाती 4 A बराबर यह क्सा हो तो एक स का मान क्या होगा आपको चार बिकल् rash दिए गये है अगर आप विकल्पों में ध्यान से देखे तो तैन या कोट में यह बिकल्प आपको द देना है आई ये देख लिजी solution आपको दो relation पता होना चाहिए इस प्रसंद को करने से पहले trigonometric का एक होता है say square a minus 1 is equal to होता है 10 square a या इसी को आप लेख सकते है say square a is equal to 1 plus 10 square a 1 को आप इधर लेकि आएंगे तो प्लस हो जाएगा 10 square में एक चीज आप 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 समझ लिजी यहीं पर कि जैसे मैंने कहा आपसे 10 A का whole square करिए ठीक है तो इसका मान हो जाएगा 10 square A यानि यह जो square लगा है यह square 10 पे लगता है कि A पे लगता है ठीक है तो A का हम 10 निकाल रहे हैं अगर आप वर्ग करेंगे तो 10 का ही वर्ग होगा तो सेक स्क्वायर या कोसिक के घाते 4A का मतलब हो गया कि कोसिक A का 4 घात है ठीक है तो आई होब कि आपको समझ में आ गया होगा इसी तरह से आप लिख सकते हैं कोसिक स्क्वायर A माइनस वन ये बराबर होता है काट स्क्वायर A के या फिर कोसिक स्क्वायर A जुकल टू ये बराबर हो जाएका 1 को इदर लेके आएंगे हो जाएका 1 प्लस काट स्क्वायर A ठीक है ये ट्रिग्नोमेट्री का रियलिजर ने बिल्कुल आपको पता होना चाहिए अब देख लिजी हैं पर मैं इसको लिख ले रहा हूँ जो प्रसमें आपको दिया गया है कोसिक की घाते 4A माइनस कोसिक स्क्वाइर ए ये बराबर है यक्स आपको यक्स कमान बता रहा है यानि basically यक्स कमान इसके बराबर है तो आपको इसी को साउल कर लेना है कोसिक घात 4A माइनस कोसिक स्क्वाइर ए इसको हम 10 में तो चेंज कर नहीं सकते हैं तो कोसिक इसक्वाइर ए कमान कितना होता है 1 plus cot square A ठीक है अब देख लिएजी यहाँ कोसेख गाथ 4A है minus कोसेख square A है इसको हम easily कैसे कर सकते हैं ऐसे तो आप अगर करेंगे इसको कोसेख square A लिखके फिर उसका square कर देंगे फिर आप कोसेख square का मान रखके उसका square करेंगे काफी लंबा बढ़ जाएगा आप क्या करेंगे यहां से कोसेक square A को common ले लिजिए ठिक कोसेक square A को आप common ले लिजिए तो यहां बच जाएगा कोसेक square A क्योंकि अगर 1 सगाथ 2 हो इसमें गुड़ा करेंगे आपने एक कोसेक square A बाहर ले लिए तो आपका बच जाएगा कोसेक square A यहां बच जाएगा केवल 1 क्योंकि यहां से कोसेक square A बाहर हो गया फिर आप कोसेक square A का गुड़ा करेंगे एक में यहां पर आजाएगा कोसेक square A यह बराबर आपका यक्स है ठिक है माइनस इन यहाँ माइनस इन लगा दिया आपने अब देख लिजिए कोसिक स्क्वाइर एक अमान कितना होता है और वन प्लस कॉट स्क्वाइर ए होता है आप लिख लिख लिजिए इसको सीधे-सीधे वन प्लस कॉट स्क्वाइर ए ठीक और कोसिक SqA-A-1 की जगह आप क्या लिखेंगे Cot SqA Cot SqA E ये बराबर हो गया X अब इस Cot SqA A का इस में खुड़ा कर दीजिए यहाँ पर दो पद हैं पहले पद में खुड़ा करेंगे एक में खुड़ा होगा तो आपका हो जाएगा Cot SqA ठीक है प्लस है तो प्लस लिख लिख लिजी है यहां पर फिर आप इस caught square a का caught square a में गुड़ा करेंगे तो यह घात जुड़ जायेंगे caught caught a caught a समान है तो इनकी घात जुड़ जायेंगे गुड़ा करने के बाद तो यह caught घाते 4 a हो जाएगा यानि caught a का फोर पावर है यह बराबर हो गया यक्स अब यहां देख लिजी आप यह आपका बी वाला बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं कॉट की गाते चार ठीक है कॉट ए की गाते चार ए 4 प्लस कॉट ए का स्क्वायर ठीक है इसको पढ़ेंगे कॉट कॉट के सक देख गाते दो यह अलग चीज्ज है और कई는지 इसका स्कॉर करेंगे यह प्रापत होगा आपको इन दोनों Ilk दिफिरेंश जांते रहेगा तो यक्स का मान आ गया कॉट के फावर फूर प्लस कॉट स्क्वाइर ए भी आपका हो गया राइट आंसर तो आजा करता हूँ आपको ये प्रस्न एकदम अच्छे से समझ में आ गया होगा तो इसी तरह से ट्रिक्की प्रस्न आपके लिए लाते रहेंगे तो बहुत धन्यवाद आपसे भी का चैनल को जुरू सब्सक्राइब कर लिजीगा वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजीगा